पाकिस्तानी सेनी तानासा जनरल परवेज मुसरप का दुबाई में निधन हो गया। वेलंबे समय से बिमार चल रहे थी। मुसरप को दिल और उम्र समंदी दूसरी कई स्वाष्थे समश्याएं थी। परवेज मुसरप नहीं 1999 में ततकालिन प्रधानमंत्री नवाज सरीप क बिना बताए भारत की खिलाब कारगिल युद की सुरुवात की थी। उन्होंने सेनाध्यक से रहते तक्ता पलट कर पाकिस्तान में मार्सल लो को भी घोसित किया था। जनरल परवेज मुसरप कारगिल युद के वक्त पाकिस्तान के सेन्य परमुक थे। माना जाता है कि उ गोशित कर दिया 12 अक्टुमबर 1999 को पाक में सेन्य तक्टा पलट हुआ था इस रक्त विहिन करांती में नवाज पर सिरलंका से आ रहे मुसरप के विमान का अफरन करने और आतंगवाद फिलाने का आरोप लगाने के बाद ग्रफतार किया गया बाद में उन्हें परिवार के 40 सदश्यों के साथ सौधी अरब निर्वासित कर दिया गया था 1997 के आम चुनावों में नवाज सरीप की जीत हुई और उन्होंने प्रधानमंत्री का पद संभला नवाज सरीप ने जनरल परवेज मुसरप को चीप ओफ आर्मी स्टाप बनाया था जनरल परवेज मुसरप प या नहीं समझ पाए कि जनरल अजीज भी परवेज मुसरप के ही वफादार है आकिर सरीप जिस सेन्य तक्तापलट की आसंका से घिरे थे वे हो ही गया ऐसे में क्या कहना है आपका इस खबर पर जरूर बताए धन्यवाद